होगा। जिस प्रकार लोगों ने हिंदू लोगों ने ayodhya andolan किया राम मंदिर के लिए, बाबरी मस्जिद को भी ध्वस्त किया, तो हम वैसा कोई विध्वंसकारी काम नहीं करने वाले हैं, लेकिन उससे कम भी कुछ नहीं करेंगे। देखिए, हम पहले तो jain वालों से आग्रह करेंगे, आप इस जगह को छोड़ो, यहाँ पर adivasi का जुग जुग से यहाँ उनका अधिकार है, तो इसलिए वो हमको डिक्टेट नहीं कर सकते हैं कि हम क्या काटेंगे नहीं काटेंगे, क्या खाएंगे नहीं खाएंगे, किसको बलि देंगे नहीं देंगे। उनको हम अब डिक्टेट करेंगे, adivasi डिक्टेट करेगा। कौन? ये जो दिसोम गुरु है, सोरेन खानदान है, इन लोग बार बार सबसे ज़्यादा संताल या आदिवासियों का वोट लेके संताल या आदिवासियों को छलने का काम किया है।
jharkhand में एक नारा बहुत ही बुलंदी के साथ कहा जाता है कि जल जंगल ज़मीन हमारा है, लेकिन अब यह नारा थोड़ा सा बदलता नज़र आ रहा है कि जल जंगल ज़मीन तो हमारा है लेकिन पहाड़ तुम्हारा है। सम्मेद शिखर या मरांग बुरु, इस सवाल के साथ jharkhand सरकार ने नोटिफिकेशन वापस कर लिया है। वापसी के साथ जहां जैनी खुश हैं, वहीं adivasi समाज, खासकर santhali समाज जो है वो काफ़ी निराश है और किसी बड़े आंदोलन की ओर अग्रसर है और उम्मीद की जा रही है कि यह आंदोलन कोई बड़ा रूप लेगी। फिलहाल इन्हीं मुद्दों पे बात करने के लिए हमारे साथ सिंगल अभियान के राष्ट्रीय संयोजक सालखन मुर्मू जी है। चूँकि सालखन जी हमेशा आदिवासियों की बात तो करते ही हैं, लेकिन संथालियों की सबसे पहले बात करते हैं। चूँकि संथालियों का यहाँ पे विनाश हमें दिख रहा है, तो हम अभी सिर्फ दादा पारसनाथ पे ही बात करना चाहेंगे। कैसे देखते हैं आप इस नोटिफिकेशन को वापस लेने को?
देखिए, पारसनाथ को हम adivasi संताल मरांग बुरु के नाम से जानते हैं। मरांग बुरु का मतलब होता है सबसे बड़ा पहाड़, अर्थात ईश्वर। तो संतालों के लिए पारसनाथ पहाड़ पूजा स्थल है, तीर्थ स्थल है और हमारी पहचान का स्थल है। जैसे हिंदुओं के लिए अभी अयोध्या में राम मंदिर बन रहा है, या ईसाइयों के लिए रोम है, या मुसलमानों के लिए, उसी प्रकार हम भारत के संताल जो जो भारत के अनेक राज्यों में है, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश में भी है, हमारे लिए मरांग बुरु। और हम जो भी पूजा पाठ प्रार्थना करते हैं तो सबसे पहले हिरल मरांग बुरु बोलते हैं, हिरल मरांग बुरु, वहीं से मंत्र शुरू होता है। तो उसका मतलब हमारा जो सबसे बड़ा ईश्वर है उसी को कोई हड़प ले रहा है और jharkhand सरकार, हेमंत सरकार जो है उसको किसी और को बेच दे रहा है, सौंप दे रहा है। ऐसा कम से कम संताल adivasi hemant soren, शिबू सोरेन, जेएमएम की सरकार को नहीं करना था। तो अब इसका विकल्प क्या है?
सॉल्यूशन क्या है? आंदोलन करना होगा, बड़ी आंदोलन करना होगा। जिस प्रकार लोगों ने हिंदू लोगों ने ayodhya andolan किया राम मंदिर के लिए, बाबरी मस्जिद को भी ध्वस्त किया, तो हम वैसा कोई विध्वंसकारी काम नहीं करने वाले हैं, लेकिन उससे कम भी कुछ नहीं करेंगे। क्योंकि यदि हमारा ये जो मरांग बुरु चला गया तब adivasi का अस्तित्व एक प्रकार से सर चला गया। तो इसके लिए अभी हम लोगों ने तय किया है, एक तो कि 17 जनवरी को हम पांच प्रदेश के 50 जिलों में बड़ा धरना प्रदर्शन करेंगे, राष्ट्रपति को ज्ञापन भेजेंगे डीएम और डीसी के थ्रू। और आज से ही 17 जनवरी तक hemant soren का पुतला दहन पांच प्रदेश के जहां जहां आदिवासी संगल अभियान है या बाकी आदिवासी संगठन, पुतला दहन शुरू रहेगा। इसके बाद हम भारत बंद या कुछ भी बड़ा रेल रोड चक्का जाम का भी फैसला लेंगे। आज हम अभी कुछ समय के बाद पारसनाथ पहाड़ जाने वाले हैं। मधुबन में पीरटांड जो प्रखंड है गिरिडीह जिला में, उसके जो मुख्य नेता हैं सिकंदर हेम्ब्रम और उनके साथी, उन लोग से हमारी बातचीत हुई है। हम खुद जाना भी चाहते हैं कि मामला क्या है, कहाँ तक पहुँचा है और आंदोलन की रूपरेखा आगे कैसे बनेगी। क्योंकि 10 जनवरी को बहुत लोग जाएंगे, आदिवासी संगल अभियान की तरफ से भी काफ़ी बड़ी संख्या में नेता कार्यकर्ता जाएंगे, लेकिन मैं उस दिन वहां जा नहीं पाऊंगा क्योंकि 10 तारीख को चाईबासा में राष्ट्रीय आदिवासी विद्रोह सभा का आयोजन है और उस आयोजन में पूरे कोल्हान के आदिवासियों को बुलाया गया है, खासकर बुद्धिजीवियों को। और उस आयोजन में हम लोग सरना धर्म कोड कैसे मिलेगा उसका रास्ता बताएंगे, आदिवासी लोग बृहद दायरे में कैसे एकजुट होंगे उसका रास्ता बताएंगे, और आदिवासी गांव समाज में जो परंपरा के नाम से नशापन, अंधविश्वास, डायन प्रथा, महिला विरोधी मानसिकता और वोट आदि को खरीद बिक्री करना, ईर्ष्या द्वेष, इसको भी सुधार करने की ज़रूरत है। साथ में 10 तारीख चाईबासा में हो समाज, मुंडा समाज, उरांव समाज, भूमि समाज, संताल समाज, खड़िया समाज के 2-3 प्रमुख लोगों को सम्मानित करने का भी हम लोग का कार्यक्रम बन चुका है और ये कार्यक्रम बहुत पहले बन गया है, मुझे वहाँ आना बहुत ज़रूरी है। लेकिन 10 तारीख को हमारे बाकी नेता और संगठन के लोग वहाँ, हाँ, देश विदेश से जो भी आ सकते हैं कल आएंगे।
प्रदेश से आ रहे हैं।
लेकिन इस मामले पर और भी बहुत नेता एक प्रकार से आक्रोशित होकर इमोशनली सरचार्ज हो गए हैं। लेकिन मुझे लगता है आदिवासी समाज में भीड़ खूब जुट जाती है, उसके बाद लोग इधर उधर भटकने लग जाते हैं या आंदोलन आगे नहीं बढ़ पाता है। जैसे 32 के खतियान पर खूब लोग तमाशा बनाया, अभी वो ही लोग बोल रहे हैं ये झुनझुना है। तो मेरी समझ से शुरू से fight to finish, do और डाई की तर्ज पर काम करना चाहिए। लेकिन मरांग बुरु आंदोलन को, ये जो पारसनाथ पहाड़ी को jain लोग को दे देना मेरे हिसाब से गलत है।
इसलिए कि पहाड़ों पर अधिकार अभी भी आदिवासियों का बनता है, क्योंकि वो पहाड़ों को ही अपना देवी देवता या ईश्वर मानते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
पहाड़ों से उनका जीवन और भविष्य टिका होता है, वो जुड़ा होता है। अभी भी पारसनाथ पहाड़ के चारों ओर संताल आदिवासी ही रहते हैं गांव-गांव में। कोई ये jain का संत या मुनि या जो भी साधु सुनते हैं वहाँ आया और मर गया तो उसके नाम से मंदिर बन गया, तो उसको आप हड़प हड़प लेंगे पूरे पहाड़ को, ये गलत है ना।
हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो हम लोग इसको होने नहीं देंगे और jharkhand सरकार को हम लोग भी अल्टीमेटम देना चाहते हैं, जल्दी से जल्दी इस पर सुधार लाए, और नहीं तो इसको गद्दी भी छोड़ना पड़ सकता है।
बिल्कुल।
वैसी एक रणनीति बना के हम लोग आंदोलन करेंगे। ये मामला संताल आदिवासियों के लिए बहुत ही क्रूशियल है, बहुत सीरियस मामला है।
हम्म।
लेकिन मैं एक बात जोड़ना चाहता हूँ यहाँ, इस आंदोलन को भी तोड़ेंगे कौन? ये जो दिसोम गुरु है, सोरेन खानदान है, इन लोग बार बार सबसे ज़्यादा संताल या आदिवासियों का वोट लेके संताल या आदिवासियों को छलने का काम किया है।
हम्म। हम्म।
इस मामले पर भी कुछ ना कुछ तिकड़म लगा के इस आंदोलन को कमजोर करने की कोशिश करेंगे।
बिल्कुल।
तो अभी से हम जनता को जगाना चाहेंगे, इनके तिकड़म में मत फंसो। ये लोग लिख के jain को दे दिया है, ये तुम्हारे बारे में पूछना नहीं चाहता।
मैं वही मैं वहीं पे सवाल कर रही हूँ सालखन सर, आपने कहा कि लाखों सालों से संथाली समाज मरांग बुरु की वहाँ पूजा कर रहा है, लेकिन इन्होंने जो नोटिफिकेशन वापसी के दौरान जो लेटर लिखा है उसमें लिखा है कि जैनी पौराणिक काल से है, ये बाकायदा उसमें लिखा हुआ है। इसको आप कैसे देख रहे हैं? क्योंकि आपका कहना और उनका कहना, वो भी संथाली आप भी संथाली, बातें मिल नहीं रही हैं।
देखो, ये पौराणिक से नहीं है, कोई jain उनका जो साधु संत था वो मर गया तब से वो लोग वहाँ हैं, पुराना कोई रिकॉर्ड नहीं है।
हम्म। हम्म।
अब पुराने रिकॉर्ड पर जो भी विवाद था, इंग्लैंड में प्रिवी काउंसिल में तय हुआ कि आदिवासी संतालों का पहला अधिकार है।
हम्म। हम्म।
तो ये जो hemant soren है कुछ भी लिख के दे देगा, हम लोग नहीं मानने वाले हैं। जैसे jain लोग देश भर में आंदोलन किया, ये संतालों का आंदोलन देश भर में आग लगाएगा और इसी आग में इस सरकार को, hemant soren को भी हम लोग जला देंगे।
अच्छा सर, बिल्कुल
ये नहीं चलेगा, ये हम लोग को जलाएंगे, हमारे धर्म को, हमारी भाषा को, हमारी आशा को ये बर्बाद करेगा, jharkhand को बेचेगा, तो हम इसको कैसे बर्दाश्त करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल
तो हमको उम्मीद है कि बड़ी दायरे में आदिवासी संताल लोग एकजुट होंगे। बाकी आदिवासी भी साथ दे रहे हैं, उनका भी स्वागत है, क्योंकि उस पहाड़ में संताल लोग का है, किसी पहाड़ में मुंडा का है, किसी पहाड़ में उरांव का है, कहीं खड़िया का है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
क्योंकि आदिवासी जो प्राचीन काल से हैं, पहाड़ पर्वत के इर्द गिर्द हैं, पहाड़ों को ही वो अपना देवता मानते हैं, क्योंकि पहाड़ से उनको पालनहार, खाने पीने बहुत कुछ मिलता है।
बिल्कुल।
सर, jain समाज जहाँ पे बलि प्रथा का विरोध करता है, लेकिन जहाँ तक आदिवासियों की बात कर ले या संथाली समाज की बात कर ले, बलि चढ़ा के ही पूजा की जाती है। अगर बलि चढ़ाना वहाँ मना हो जाए तो संथाली पूजा कैसे करेंगे?
देखिए, हम पहले तो jain वालों से आग्रह करेंगे, आप इस जगह को छोड़ो।
हम्म।
यहाँ पर adivasi का जुग जुग से यहाँ उनका अधिकार है, पहाड़ के साथ वो जीते हैं।
हम्म।
और वहाँ एक जाहिर थान का नाम ही है जुग जाहिर, माने जुग जुग से जाहिर थान वहाँ है मरांग बुरु का।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए वो हमको डिक्टेट नहीं कर सकते हैं कि हम क्या काटेंगे नहीं काटेंगे, क्या खाएंगे नहीं खाएंगे, किसको बलि देंगे नहीं देंगे।
हम्म।
उनको हम अब डिक्टेट करेंगे, adivasi डिक्टेट करेगा। और ये सरकार इसके लिए ज़्यादा दोषीदार है। ये jain लोग को यही चढ़ाया हुआ है, बढ़ाया हुआ है, जैसे कुर्मी लोग को चढ़ाया रहता है कि आप लोग को adivasi बनाएंगे, वोट दे दो।
हम्म।
अरे वोट के लिए adivasi का कत्ल करोगे क्या? तो ये सरकार एक्चुअली आदिवासियों के साथ बहुत नाइंसाफ़ी किया है, धोखेबाजी किया है सभी मामलों पर। संताली भाषा में दो शब्द हम कहना चाहेंगे। भारत दिसोम रिन और भारत बाहर रिन सानाम संताल बयहा मिसी को, adivasi बयहा मिसी को दलाबन मरांग बुरु बंचाव लगी जेते होड़ गोड़ोग पे, गोड़ोग पे, ताड़ाम पे, जुमिदोग पे। आर नोआ बो हताव गया, बाबो हताव लेखान आबो adivasi चे संताल बो आदो आबो चाबाआ, धर्म गे चाबाआ। हिरले मरांग बुरु ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱵᱚ ᱮᱦᱚᱵᱮᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱦᱤᱨᱞᱟᱹ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱜᱮ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, jain ᱠᱚᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣᱮᱭᱟ। ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱢᱞᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱩᱭ hemant soren, ᱥᱤᱵᱩ ᱥᱚᱨᱮᱱ, ᱡᱮ ᱮᱢ ᱮᱢ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱵᱟᱭᱨᱤ ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱮᱠ। ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱧᱮᱞ ᱩᱨᱩᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱮᱲᱮ ᱵᱚᱣᱟ। ᱜᱩᱨᱩᱡᱤ ᱡᱤᱱᱫᱟᱵᱟᱫ, ᱟᱜᱼᱥᱟᱨ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱨ ᱵᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱟᱥᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱟᱥᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱠᱚ ᱟᱹᱠᱷᱨᱤᱧᱮᱜᱼᱟ। ᱛᱚ ᱢᱟ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛ ᱟᱨ ᱵᱤᱫᱮᱥ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ adivasi ᱡᱩᱢᱤᱫᱚᱜ ᱯᱮ ᱞᱟᱜᱮ ᱞᱟᱜᱮ ᱟᱨ ᱫᱚᱥ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠᱷ ᱚᱸᱰᱮ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱟᱱᱩᱣᱟᱨᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱯᱮ। ᱟᱨ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱢᱞᱟ ᱨᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱚᱲᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ। ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱤᱱᱫᱩ ᱠᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱢᱚᱥᱡᱤᱫ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱯᱩᱫ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱚᱱᱫᱤᱨ ᱠᱚ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱸ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱟᱹᱠᱛᱤᱜᱼᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱩᱨᱩ ᱵᱚ ᱵᱟᱧᱪᱟᱣᱟ।
बिल्कुल, जिस तरह सालखन सर ने कहा कि ये जो आंदोलन की आग है कहीं इनकी सरकार को जला के भस्म ना कर दे, इस बात का ख्याल वर्तमान हेमंत सरकार को रखना होगा। खुद संथाली हैं और संथालियों की जो धार्मिक आस्था है उस पर चोट की जा रही है। फिलहाल हम हैं यहाँ पर, बाकी मुद्दों पर भी इनसे बात करते रहेंगे। फिलहाल अभी इस वक्त के लिए जोहार रहेगा।